जब प्रियांका के सिर पर सजा था मिस इंडिया का ताज, आक्ट्रस ने शेयर किया वीडियो आक्ट्रस प्रियांका चोप्रा आज बॉलिवुड और हॉलिवुड की सक्सेस्फूल सेलब्रिजीज में से एक है उनका यह सफर 20 साल पहले ब्यूडी पेजिन्ट मिस इंडिया के स्टेज से सुरूबवा था उन दिनों को याद करते हुए प्रियांका ने एक खुड़ाना वीडियो और कुछ तस्वीरे साजा की जब प्रियांका चोप्रा को मिस इंडिया के ताज से नवाजा गया था खुड को 20 साल पहले देखते हुए प्रियांका ने हैरानी जताई उन्होंने यह वीडियो इंस्ट्राग्राम और टुटर पर शेयर किया है वीडियो देखते हुए प्रियांका मजाक्या अंदाज में कहती है ये मैंने क्या पहना है मेरे सिर पर ये कादो साथ डिजाइन वाला ताज क्या है क्या मैं खुद को ईशू समझ रही थी इसके बाद प्रियांका अपने पुराने वीडियो में लोगों का अभिवादन करते हुए देख कर खुद की हस पड़ती है वीडियो फुटेज में खुद को जीतते देख खुश भी हुई वे कहती है मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं जीत जाऊंगी मेरे ट्रेन टिकेट की बुकिंग हो चुकी थी और मुझे वापस जाकर बोर्ड परिक्षा देनी थी और मेरे सिर पर ताज था जिंदगी भी अजीब है 20 सार बीच चुके हैं और मैंने अब तक पीछे मुण कर नहीं देखा उन्होंने फोटो सूर्स में अपने लंबे बालों को देख कर हैरानी भी जताई वे कहती हैं उस वक्त मैं 16 की थी मेरे बहुत लंबे बाल थी आप मेरे 90 के दसक का मेकप देख सकते हैं डाक लप्स्रिक, आई-लाइनर, खेर यही सबसे सुरू हुआ था यही वे तस्वीरे हैं जिसने मुझे ख्वाबों की दुनिया में पहुँचाया गौर्दले भाई प्रियांका चोप्रा ने इस साल इंटजेनमेंट इंडस्ट्री में 20 साल पूरा किया है पिछले दिनों उनकी टीम ने इस उपलब्दी पर उन्हें खास अंदाजा में बढ़ाई दी थी प्रियांका चोप्रा ने 2003 में फिल्म हीरो, The Story of a Spy से की थी इसके बाद अंदाज में उनके काम की काफी सराहना मिली प्रियांका को पिछली बार The Sky Is Pink में देखा गया था उनकी आने वाली फिल्मों में The White Tiger सामिल है